Hey guys, welcome back to the channel with a new video. So back to base. आप लोग देख लिए होंगे कि अभी जो है फाइनली पूरा ब्रह्मांड जो है घूम के हम आ गए हैं अपने घर। एनीवेज गाइस, सो आज की वीडियो जो है एक्शन कैम्स के बारे में है। जी हाँ दोस्तों, एक्शन कैम्स ऐसी चीज़ है जो मुझे लगता है कि हर बाइकर हो या फिर हर कार राइडर ड्राइवर जो भी है वो हो, उनको एक एक्शन कैम की ज़रूरत डेफिनेटली है। मतलब कार अगर आप चला रहे हो तो आपको शायद एक डैश कैम की ज़रूरत है। सो ये सब कुछ जो घूम घाम के फाइनली आके एंड होता है गोप्रो पे। जी हाँ दोस्तों, जो गोप्रो मेरे हाथ में ही, ये एक्चुअली वर्ल्ड का बेस्ट एक्शन कैम है। टू बी ऑनेस्ट, गोप्रो की कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। अगर आपके पास पैसा है तो मैं आपको बताऊंगा कि आप जाके गोप्रो ही खरीदो और उनकी लेटेस्ट वर्जन ही खरीदो। देखो, आपने बहुत सारे videos देखे होंगे कि जिसमें बोलते हैं कि गोप्रो से बेटर है, ये है वो है। हो सकता है कि कोई एक डिपार्टमेंट में बेटर हो, लेकिन ये कैमरा जो है ना, इसको इसको जो है बहुत सारा एक्सपीरियंस मिला है, जिसकी वजह से ये कैमरा जो है यूनिक है। एंड इसमें जो है it is like कि good for lot of things. मतलब एक एक पर्टिकुलर चीज़ पे ये बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में अच्छा है। इसकी डीमेरिट्स भी है। And definitely this is not a sponsored video by GoPro. Obviously GoPro अगर स्पॉन्सर करता है कोई वीडियो, हम उसमें जो है ऑल्टरनेटिव्स की बात नहीं कर सकते हैं। लेकिन हाँ, मेरा एक्सपीरियंस मैं शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ। लास्ट चार पाँच साल से जो है मैंने सारे के सारे एक्शन कैम्स ट्राई कर लिया। And in fact I had owned all the versions of GoPro. GoPro की सबसे बड़ी गंदा चीज़ जो मुझे लगता है वो है इनकी सॉफ्टवेयर जो हैंग होता है। ये हैंग होने का जो प्रॉब्लम है ये एक्चुअली हर गोप्रो पे है, लेकिन यार ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि मतलब एक प्रॉब्लम है जिसके साथ आपको जीना पड़ेगा। वो हर प्रोडक्ट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहता है। सो मैंने इसलिए डिसाइड किया कि यार बेस्ट लेना है, एक प्रॉब्लम है झेल लेंगे, थोड़ा थोड़ा फ्रस्ट्रेशन आता है राइड में, लेकिन झेल लेते हैं। इससे बढ़िया चीज़ और नहीं है। Couple of reason for which I prefer the GoPro over other action cams. Even though मैं आपको बताता हूँ, जैसे DJI की ऑस्मो है, Osmo Action, any day it has better quality than GoPro. मतलब Hero 9 के साथ आप कंपेयर नहीं कर सकते हो। Hero 7 और 8 के बीच में रहता है DJI की Osmo Action, but the price point it sells at, it is like 50% of what these cameras are being sold in the market. लेकिन how GoPro is better than other action cams वो मैं बताता हूँ। सबसे बड़ी चीज़, जो सबसे बड़ी एडवांटेज जो हम हम जैसे मोटो व्लॉगर्स का है वो है सुपर व्यू। एक ऑप्शन है जिसमें आपको सुपर व्यू दिखता है, मतलब जो वाइड एंगल है वो सुपर वाइड एंगल है। जैसे आप देख रहे हो मेरे पीछे एक अल्ट्रा वाइड मॉनिटर है, तो वैसे ही है ये। तो जब आप इसको सुपर व्यू पे लगाते हो तो अगर आप यहाँ पे माउंट करते हो अपने हेलमेट पे, पूरी की पूरी जो आपकी हैंडल बार से बाहर तक जो है फुटेज रिकॉर्ड करता है, पूरी की पूरी रोड आ जाता है, सीनरी आ जाता है, स्काई आता है, इवन रोड के नीचे तक दिखता है। सो वो सुपर व्यू जो है टू बी ऑनेस्ट आज तक और कोई भी एक्शन कैम पे नहीं है। सो ये खाली गोप्रो पे आता है। I seriously wish कि DJI की ऑस्मो एक्शन जो है उसमें फ्यूचर में अगर कोई अपडेटेड वर्जन आता है तो उसमें वो सुपर व्यू ऐड किया जाए। तो वो हो गया पहली बात।
सेकेंड एडवांटेज जो गोप्रो के साथ है वो है इसकी ऑडियो। जी हाँ दोस्तों, इसमें जो आप डायरेक्टली ऑडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते हो, एक डीमेरिट भी है कि आपको जो है एक्सटर्नल एक एडेप्टर लेना पड़ता है। मैं आपको दिखाता हूँ। सो ऐसा एक माइक एडेप्टर आपको एक्सटर्नली लेना पड़ता है and this is also expensive. This cost about like three thousand seven hundred to four thousand rupees, is again expensive. तो टू बी ऑनेस्ट यार गोप्रो अगर आप यूज़ करते हो तो आप ये सोच लो कि आपके पास सबसे एक्सपेंसिव गैजेट है, मतलब एक्शन कैम वाला, लेकिन सबसे बढ़िया क्वालिटी है। ये एडेप्टर के साथ सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें जो ऑडियो आता है उसकी क्वालिटी तो और कोई भी एक्शन कैम के साथ मतलब मैच नहीं होगा, टू बी ऑनेस्ट, मतलब और कोई भी एक्शन कैम इसके साथ मैच नहीं होगा। सबसे बेस्ट क्वालिटी है। जब हम लोग राइड करते हैं इसमें अच्छा खासा नॉइस कैंसिलेशन भी कर लेता है। इसमें कलर एक्यूरेसी की प्रॉब्लम्स है गोप्रो में, एंड ऑल्सो क्या करता है ना, फुटेज को हमेशा वो स्मूथ कर देता है। मतलब जैसे आप मेरा शकल देखते हो, जो भी पिंपल विम्पल है गोप्रो में करूँगा तो कुछ भी नहीं दिखेगा, पूरा मतलब पॉलिश्ड फेस दिखेगा। तो गोप्रो में ये है। सेम चीज़ अगर DJI के ऑस्मो एक्शन लेते हो उसमें डिटेल्स बहुत ज़्यादा आता है, कलर क्वालिटी बहुत अच्छा आता है, लेकिन एट the same time वही है कि ये पॉलिश वाला इफेक्ट नहीं आता है, तो लोगों को बहुत नेचुरल लगता है उसकी videos. अब गोप्रो के साथ दो ही डिमेरिट्स है, एक तो जो हैंग वाला प्रॉब्लम है वही एक प्रॉब्लम है, सेकंड जो है बहुत एक्सपेंसिव है। तो ये अगर आप Hero 9 की बात करते हो जो कि लेटेस्ट प्रोडक्ट है from GoPro, this cost about forty thousand rupees, thirty eight thousand से फोर्टी थाउजेंड के अंदर जो इसकी प्राइस फ्लक्चुएट करता रहता है। अभी जो है अमेजन पे अमेजन प्राइम डे चल रहा है तो उसमें आपको शायद पंद्रह सौ से दो हज़ार में भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, लेकिन ये एक्सपेंसिव है। अब ऐसा नहीं कि ये कैमरा खाली ले लिए तो हो गया, इसके बाद जो है आपको एडेप्टर खरीदना है और कवर खरीदना है। दोस्तों आप लोगों को बता देता हूँ, अगर आपके पास Hero 9 या फिर Hero 8 है तो इसके लिए एक Media mod भी आता है। ये Media mod अगर आपके पास पैसा है तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा आप Media mod ही ले लो, क्योंकि कॉम्पैक्ट कर लेता है कैमरा को। क्योंकि अगर आप Media mod नहीं लेते हो and you wanted to record audio तो उसमें आपको जो है ऐसा एक एडेप्टर खरीदना पड़ेगा जो अब मैंने आपको दिखाया। टॉप ऑफ it आपको एक कवर भी खरीदना पड़ेगा, आपको ऐसे टाइप की एक उलांजी की केस भी खरीदना पड़ेगा। ये, ये केस क्यों खरीदना है, क्योंकि इसके अंदर जो आपकी एडेप्टर यहाँ पे स्लॉट हो जाएगा। अदरवाइज जस्ट इमेजिन एडेप्टर इस पर लगेगा और झूल झूलते हुए रहेगा आपके हेलमेट पे या जहाँ पे लगाओगे। तो अभी क्या होता है, ये केस के अंदर चला जाता है एंड इसमें एक जगह है जहाँ पे एडेप्टर भी चला जाता है। So either you have got the option to buy an adapter as well as this case, और else you can simply buy the media mod. Media mod की प्राइस थोड़ी सी एक्सपेंसिव है, सात हज़ार पाँच सौ आता है फॉर the Hero 9 and छः हज़ार कुछ आता है Hero 8 के लिए। ये दोनों मॉडल के लिए ही मीडिया मोड्स अवेलेबल है, but it makes the camera compact, मतलब एक ही यूनिट में आपका आ जाता है and any day it is slightly compact than this. अगर आप वेट की बात करोगे तो वेट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको नहीं लगेगा, ये भी हल्की फुल्की है, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है। Overall GoPro Hero 9 is heavy for sure. अगर आप इसको Hero 7, 5, 6 के साथ कंपेयर करोगे it's very heavy, क्योंकि ये साइज़ भी बड़ा है। लेकिन इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज जो मुझे लगा लद्दाख की ट्रिप पे मैं यही कैमरा ज़्यादा यूज़ करता था वो है बैटरी बैकअप। इसकी बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है कंपेयर टू Hero 7। मेरे पास Hero 7 भी है।
अगर आपको Hero 8 खरीदना है, Hero 8 और Hero 9 की जो क्वालिटी है ऑलमोस्ट सिमिलर है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है लेकिन ऑलमोस्ट सिमिलर है। इसमें खाली एक मेरिट है कि इसमें एक फ्रंट स्क्रीन है तो आपको व्लॉगिंग करने के लिए अच्छा रहेगा। आपके पास अगर ये एक गोप्रो रहेगा तो आप मोटो व्लॉग भी कर सकते हो and also you can start vlogging. और इसमें लीनियर मोड ये सब आता है तो बहुत अच्छा। इसमें जो व्लॉग आप करोगे आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने गोप्रो से किया है। जो नैरो मोड आता है वो अगर आप सेट करते हो तो आपको पता नहीं चलेगा। Hero 7, 6 और 5 जो है वो सेम ऑलमोस्ट प्लेटफॉर्म पे है। Hero 7 बहुत अच्छी कैमरा है। इनफैक्ट आपको बता देता हूँ कि Hero 7 कभी कभार मुझे इससे बेहतर लगता है because of the weight. Hero 9 से Hero 8 की जो गोप्रो की प्राइसिंग डिफरेंस है ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड की है and Hero 8 is also a good GoPro. एक ही प्रॉब्लम जो मुझसे मुझे उस पर लगता है कि ये है, ये जो स्क्रीन आप देख रहे हो ये अभी फिक्स्ड है, ये जो लेंस की जो कैप है आप देख रहे हो ये एक्चुअली फिक्स्ड है। आ, उसमें जो है I think उसमें आप कैप को रिप्लेस नहीं कर पाओगे, जो कि इस पर आप रिप्लेस, अगर मान लो कि ये टूट जाता है ये ग्लास तो फिर आप इसको रिप्लेस कर सकते हो, उसमें नहीं कर पाओगे। अब उसकी सोल्यूशन क्या है मुझे पता नहीं है, लेकिन यही एक मुझे लगता है कि उसमें उसमें डिफरेंस है। आ, लेकिन प्राइस की डिफरेंस जो है दस हज़ार है। अभी अनफॉर्चुनेटली Hero 7 जो है आ नहीं रहा है, मतलब अमेजन पे तो अवेलेबल नहीं है। अगर आपको लोकली Hero 7 मिलता है, ट्रस्ट मी Hero 7 बहुत अच्छा है। आपको ये बता सकता हूँ अगर वीडियो की क्वालिटी के बारे में बात करेंगे, मान लो कि Hero 9 आपको 10 में से 9 पॉइंट्स मिलता है तो Hero 7 को 10 में से 7 पॉइंट मिलेगा, ओनली 2 पॉइंट्स की डिफरेंस। तो उतना बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है क्वालिटी में। अगर आपके पास Hero 7 है और या फिर आप सोच रहे हो कि कहीं से आप सोर्स कर सकते हो, then it's a very good camera, ये आप प्रेफर कर सकते हो। और अगर प्राइसिंग की डिफरेंस देखेंगे शायद आपको अभी जो है Hero 7 में भी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास मिल जाएगा। It's a very good camera for that price. अब Hero 7 अगर आप ले रहे हो तो आपके पास Media mod की कोई ऑप्शन नहीं है, तो आपको जो है ऐसे उलांजी के कवर लेना पड़ेगा, इसके साथ जो है माइक की जो मॉड है वो भी लेना पड़ेगा, मतलब जो माइक के एडेप्टर जो आपको दिखा रहा था सो ये लेना पड़ेगा। एंड ये सब लेने के बाद अगर आपको MotoVlogging करना है या फिर एक माइक्रोफोन अटैच करना है तो आप आपको तो आपको एक माइक्रोफोन भी लेना पड़ेगा। देखो ये सब ये सब केसिंग के साथ एक एडवांटेज ये भी है कि इसमें जो है माइक्रोफोन के लिए जगह भी है, मतलब अगर आप एक माइक्रोफोन यहाँ पे माउंट करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। इसमें वो हॉट शू कोल्ड शू जो भी ये वाला हिस्सा में वो है। दोस्तों ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स की जो लिंक है मैं शेयर कर रहा हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे। अगर आपको कुछ भी चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे सारे के सारे लिंक्स है, आप वहां से जाके डायरेक्टली खरीद सकते हो। चलो ये तो हो गया गोप्रो वाली बात। अगर मान लो कि आपके पास उतना बजट नहीं है कि आप Hero 9 या Hero 8 जो अभी अमेजन पे अवेलेबल है उसको नहीं ले पाते हो, तो सेकेंड ऑप्शन क्या रहेगा? सबसे सेकेंड ऑप्शन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपको Hero 7, Hero 5, 6 या फिर 8 अगर सेकंड्स में मिल रहा है, यूज्ड अगर मिल रहा है ओ एल एक्स पे या कहीं मिल रहा है, तो I would definitely recommend कि आप वो ले लो। और प्राइसिंग की अगर बात करेंगे तो शायद Hero 8 आपको जो है करीब करीब बीस इक्कीस हज़ार के अंदर आ जाएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी वन थाउजेंड के अंदर आपको आ जाएगा। Hero 7 की अगर हम लोग सेकंड हैंड प्राइस बात करेंगे तो क्लोज टू अबाउट 17 से लेके जो पंद्रह हज़ार के अंदर आपको आ जाएगा। Hero 5 की अगर हम लोग बात करेंगे तो लगभग दस ग्यारह बारह हज़ार के अंदर आपको जो है आ जाएगा। देखो Hero 5 और Hero 7 में अगर डिफरेंस देखोगे बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, मतलब Hero 5 भी वो सारे के सारे चीज़ें कर सकते हैं जो 7 कर सकता है, थोड़ी सी मतलब जो है क्वालिटी में ऑब्वियसली डिफरेंस आएगा, लेकिन for the price what you pay अभी भी वो टॉप शॉट रहेगा। अगर आपको Hero 5 मिल रहा है दस ग्यारह हज़ार या बारह हज़ार के अंदर, आप वो भी ले सकते हो। तो ये हो गया सेकेंड हैंड वाली बात।
उसके अलावा क्या क्या ऑप्शंस है अगर आप नया में जाना चाहते हो। अगर आप नया में जाना चाहते हो तो सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा DJI Osmo Action। जी हाँ दोस्तों, ये कैमरा जो है बहुत अच्छी एक्शन कैम है। इसमें अगर आप प्लस पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे तो इसमें कलर्स बहुत अच्छा आता है, पिक्चर की क्वालिटी जो है बहुत क्रिस्प क्लियर आता है एंड इसकी जो जायरो स्टेबलाइजेशन है ये बहुत अच्छा है। मुझे इनफैक्ट बहुत जगह पे लगा कि ये गोप्रो से भी बेटर स्टेबलाइज्ड फुटेज प्रोवाइड करता है। सो DJI Osmo Action पे भी अगर आप लोगों को ऑडियो अटैच करना है तो उसके लिए भी आपको जो है एडेप्टर खरीदना पड़ेगा। उसकी एडेप्टर की कॉस्ट बहुत सस्ता है। सो आज के डेट पे अगर आप DJI Osmo Action देखोगे तो करीब सत्रह हज़ार से उन्नीस हज़ार के बीच जो है अमेजन पे सेल है। एंड ट्रस्ट मी गाइज, उस प्राइस पॉइंट पे ये बहुत अच्छी कैमरा है। और इसकी जो ऑडियो अडेप्टर है ये भी करीब करीब दो हज़ार के अंदर रहता है, तो दोनों मिला के भी आपको शायद बीस हज़ार के अंदर आपको आ जाएगा। एंड उसके बाद आप कोई भी माइक्रोफोन इसमें यूज़ कर सकते हो। अब एक चीज़ आपको यहाँ पे बताऊं कि यार जो माइक्रोफोन्स आप यूज़ करोगे आइदर DJI Osmo पे हो गया या फिर जो, जो गोप्रो पे हो गया, तो ये जो है टी आर एस माइक आपको चाहिए। सो टी आर आर एस अगर माइक आप ले लेते हो तो उसमें काम नहीं करेगा, इसीलिए मैं एक माइक की लिंक डिस्क्रिप्शन पे शेयर कर रहा हूँ from a brand called Maono. So this is a very good mic जो मैं भी यूज़ करता हूँ पर्सनली। सो ये अच्छी माइक है। यही वाली माइक जो है इस पर काम करेगा because it has got a convert, जो टी आर आर एस से टी आर एस कन्वर्टर है उसके साथ ही आता है। तो ये यूज करने से आपके लिए सेफ बेट रहेगा। माइक की लिंक भी मैं शेयर कर रहा हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे। DJI Osmo Action जो है हर तरह से अच्छा है, लेकिन इसमें दो फॉल्ट्स है। एक जो है सुपर व्यू नहीं है, जो मैंने आपको बताया कि इसमें उतना वो वाइड एंगल नहीं आता है, सुपर वाइड एंगल नहीं आता है जिसमें आपको पूरी की पूरी व्यू आएगा। तो अगर आप DJI Osmo use करते हो तो इसकी फुटेज जो है वाइड तो है लेकिन सुपर व्यू नहीं आएगा। तो आप अगर हेलमेट पे लगाते हो थोड़ा सा जो है क्रॉप हो जाएगा, हो सकता है कि आपकी हैंडल बार जितना है उतना सा ही जो व्यू आएगा उतना आएगा, उससे वाइड और नहीं आएगा। तो इसमें ये एक डीमेरिट है। सेकंड इसकी डीमेरिट ये है कि इसमें ना नॉइस कैंसिलेशन उतना अच्छा नहीं है। मेरे पास ये एक्शन कैम था, मैंने जो है गोप्रो Hero 9 खरीदने से पहले इसको मैंने सेल कर दिया था, उसके बाद ही मैंने Hero 9 लिया था। तो इसमें जो ऑडियो मैंने टेस्ट किया था, अगर हेलमेट के अंदर आप माइक लगाते हो तो गोप्रो में जो जो क्रिस्प और क्वालिटी आता है वो डेफिनेटली नहीं आता है। इसमें थोड़ी सी जो विंड नॉइज आपको आता है, इसकी क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी जो है it is not comparable to GoPro. तो ये हो गई इसकी डीमेरिट। अदर देन that ये एक्शन कैम बहुत अच्छा है। मैंने जितना दिन इसको यूज़ किया कभी भी ये हैंग नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। अगर आप MotoVlogging के लिए इसको नहीं यूज़ करना चाहते हो and you wanted to use it for other purpose, then मैं आपको सजेस्ट करूंगा any day you pick this over the GoPro. This is any day a better camera than GoPro. लेकिन जो डीमेरिट्स है वो भी मैंने आपको बता दिया। जब ऑल्टरनेटिव की बात कर रहे हैं, एक और ऑल्टरनेटिव की बात डेफिनेटली आपको करना चाहूंगा, वो है सेना की टेन सी प्रो या फिर टेन सी ईवो कुछ आता है। सो दोस्तों ये अगर आप देखोगे तो ये एक्चुअली सेना की इंटरकॉम सिस्टम ही है, लेकिन इसके साथ एडवांटेज ये है कि यहाँ पे जो है कैमरा भी है। तो टेन सी मतलब एक्चुअली जो सेना की टेन सीरीज ऑफ इंटरकॉम आता है ये वही है, उसके साथ सी ऐड किया गया है because of the camera. तो इसमें जो है इसकी लेटेस्ट वर्जन मेरे ख्याल से टेन सी ईवो है।
ये मैंने जब लिया था ये था टेन सी प्रो, इससे पहले भी एक टेन सी आता था। सो ये बीच वाला मॉडल है। इसकी बहुत सारे एडवांटेजेस है और कुछ डिसएडवांटेजेस भी है। सबसे बड़ी एडवांटेज तो ये है कि ये जो है आपको आज के रेट पे मे बी अराउंड 25,000 पे आ जाएगा। सो 25,000 में जब आप इमेजिन करो कि आपके पास एक हेलमेट की इंटरकॉम भी हो जा रहा है, top of it you also have an action cam. इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि गोप्रो ये सब में नहीं है, वो है dash cam mode. Dash cam mode का मतलब ये होता है कि मान लो इसमें आप एक थर्टी जी बी की, थर्टी टू जी बी की मेमोरी कार्ड लगाए हो एंड आप उसको डैश कैम मोड पर रखे हो, तो ये कैमरा जो है कंटिन्यूसली रिकॉर्ड करता रहेगा। ये सेम चीज़ है जो कार में भी होता है कि कार में भी कंटिन्यूसली रिकॉर्ड होता रहता है। और क्या होता है ना, जब मेमोरी फुल हो जाता है तो ये क्या करता है, जो पहला वाला फाइल है, जो फर्स्ट रिकॉर्ड किया है, उसको रिप्लेस करता है विद अ न्यू फाइल, फिर सेकंड फाइल रिप्लेस होता है, फिर थर्ड फाइल रिप्लेस होता है। तो ये पूरी की पूरी जो मेमोरी कार्ड है उसको यूज़ करता है एंड videos रिकॉर्ड होता रहता है। मान लीजिए कि आपके साथ आप राइड कर रहे हो, कुछ इंसिडेंट हो गया, कुछ एक्सीडेंट हो गया या कुछ और चीज़ आप देख लिए, तो ये ऑन the गो हमेशा रिकॉर्ड करता रहता है। अदरवाइज क्या होता है, आपकी गोप्रो कभी ऑफ रहेगा और उसी टाइम पे कोई इंसिडेंट हो गया, आप रिकॉर्ड नहीं कर पाए। लेकिन इसमें वो मोड है, वो सबसे बड़ी एडवांटेज है कि डैश कैम मोड पे चलता है और जो फुटेज आपको चाहिए वो फुटेज आप सेव करके रख सकते हो। इसकी और सबसे बड़ी एडवांटेज और डिसएडवांटेज ये है कि ऑडियो की क्वालिटी, बॉस ना गोप्रो ना कुछ और, कोई भी कंपेरेबल नहीं है इसके साथ, क्योंकि आप लोगों को पता हो कि सेना की जो इंटरकॉम सिस्टम्स है ये बहुत अच्छा नॉइस कैंसिलेशन करता है। सेम विद this. तो इसमें क्या होता है ना, जब आप राइड करते हो, चाहे आप कितना भी स्पीड पे चलो, 120, 150, 200, 300 जो भी चलाओ, इसमें नॉइस कैंसिलेशन इतना बढ़िया है कि ऑडियो आपका क्रिस्प और क्लियर आएगा। लेकिन ये एक डीमेरिट भी है, इसमें क्या होता है ना, इतना ज़्यादा नॉइस कैंसिलेशन करता है कि आपकी मोटरसाइकिल की नॉइस भी नहीं आता है। तो आप बेसिकली आपको क्या लगता है कि जब आप इसमें कोई वीडियो रिकॉर्ड करते हो, जो ऑडियो आप बात करते हो क्रिस्प क्लियर आता है, लेकिन लोगों को लगता है कि यार ये तो जो है ये बाद में ऑडियो दिया गया, मतलब जो वॉइस ओवर बोलते हैं ना कि आप आके बाद में ऑडियो रिकॉर्ड करके डाले तो ये वैसी फील होता है, इतना ज़्यादा क्रिस्प क्लियर करता है। Because ये क्या करता है, आपकी मोटरसाइकिल की साउंड भी नहीं आता, तो उसमें आपको वो फीलिंग नहीं आता है। क्योंकि कभी कभार जो है थोड़ा सा हल्का विंड नॉइज, हल्का मोटरसाइकिल नॉइज जब ऑडियो पे आता है तो आपको अच्छा लगता है, लेकिन इसमें पूरी की पूरी वो सब कुछ निकाल देता है। तो ये एक एडवांटेज भी है और डिसएडवांटेज भी है। इसके और एक एडवांटेज ये है कि अगर मान लो आप इंटरकॉम पे कनेक्टेड हो, आप बात कर रहे हो आपके पार्टनर के साथ, तो इसमें जो videos रिकॉर्ड रहेगा इसमें एक ऑप्शन है कि आप उनकी वॉइस भी रिकॉर्ड कर सकते हो ऑन the video. तो ये सबसे बढ़िया बात है कि आप अगर दोस्तों के साथ ट्रैवल कर रहे हो, इंटरकॉम पे बात हो रहा है, तो ये वीडियो के साथ ऑडियो भी कैप्चर करेगा। लेकिन इसकी दो डीमेरिट और भी है। एक, इसकी क्वालिटी गोप्रो के साथ कोई मैच नहीं है, चाहे आपकी आप कलर की क्वालिटी ले लो, वीडियो की क्वालिटी ले लो, ये, ये मतलब वीडियो रिकॉर्ड तो करता है लेकिन इतना ज़्यादा एडवांस्ड कैमरा नहीं है, मतलब काम चलाओ टाइप है एंड आप आपके ट्रिप को रिकॉर्ड कर सकते हो। इनफैक्ट मैंने कुछ ट्रिप्स जो इस पर रिकॉर्ड किया था, मैं देखता हूँ अगर कोई फुटेज मिला तो आपको यहाँ पे शेयर कर लूँगा। तो इसकी ये एक डीमेरिट है। सेकंड और एक डीमेरिट इसके साथ ये है कि इसकी जो स्टेबलाइजेशन है ना वो इतना अच्छा नहीं है। मतलब गोप्रो ये सब जो है आज की डेट पर जायरो स्टेबलाइजेशन की वजह से जाना जाता है, because आप जितना भी शेक वेक हो कोई भी चीज़ मतलब उसमें नहीं आएगा।
इसमें स्टेबलाइजेशन है लेकिन क्या है ना उतना बढ़िया नहीं है, तो कभी-कभी आपको वो ग्लिटर्स दिखता है, कभी-कभी आपको पता चलता है कि थोड़ा सा वीडियो जो है हल्का शेकी रहता है, बहुत ज़्यादा शेकी नहीं रहता, लेकिन कभी-कभी अगर आप कंपेयर करोगे गोप्रो के साथ देन आपको पता चलेगा। हो सकता है कि इसकी जो नया वर्जन है उस पर शायद ये चीज़ थोड़ा सा इंप्रूव हो गया होगा, लेकिन अदरवाइज देखने से मैंने ये कैमरा को बहुत बार यूज़ किया बहुत सारे ट्रिप्स के लिए। इनफैक्ट I think Sikkim की ट्रिप मैंने इस पर ही किया था।
दोस्तों स्लशी रोड आ गया। स्लश स्लश स्लश, फिसलेगा फिसलेगा, नहीं फिसलेगा।
एडवांटेज इसमें बहुत सारा और भी है कि यार ये कॉम्पैक्ट हो जाता है, क्योंकि आप सोचो कि देखो आजकल इंटरकॉम लगाना भी मतलब मैंडेटरी हो गया है, क्योंकि आप अगर इंटर मतलब किसी के साथ बात करना चाहते हो, ब्लूटूथ पे म्यूज़िक सुनना चाहते हो, या फिर कभी कॉल वॉल आता है आंसर कर लेते हो, तो ये सब के लिए ज़रूरत है। अब क्या होता है हमारे साथ ये होता है कि एक गोप्रो लगाओ यहाँ पे, एक इंटरकॉम लगाओ, तो हेलमेट ओवरऑल भारी भारी हो जाता है। इस केस पे ये है कि यार एक ही चीज़ पे सब कुछ काम हो गया, तो आपको दो दो सिस्टम्स ऑपरेट करने की ज़रूरत नहीं, एक ही चीज़ पे हो जाएगा। सो ये एक ऑल्टरनेटिव है टू गोप्रो, अगर आप चाहते हो तो ये भी आप खरीद सकते हो। इसकी जो दोनों मॉडल के लिंक है, जो टेन सी प्रो या फिर टेन सी ईवो, दोनों के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे शेयर कर लूंगा। मैं तो आप लोगों को हमेशा सजेस्ट करूँगा कि आप जब भी ऐसे कुछ गैजेट्स खरीदते हो उसके लेटेस्ट वर्जन ही खरीदो, क्योंकि उसमें सारे के सारे जो पुराने वर्जन के जो फॉल्ट्स है वो सब कुछ ठीक हो जाता है नए वर्जन पे। इसके बाद जो ऑल्टरनेटिव मैं आपको सजेस्ट करूंगा वो है एस जे कैम की एस जे सिक्स। जी हाँ दोस्तों, एस जे कैम एक मेड इन चाइना मतलब एक्शन कैम कंपनी है, लेकिन बात यह है कि मैंने जो है अपने MotoVlogging करियर जो है 2017 या 18 में जब भी शुरू किया था, शुरू किया था एस जे सिक्स लेजेंड से। And trust me guys, for the price point वो दस हज़ार के आसपास आजकल आता है, लेकिन उस प्राइस पॉइंट पे बहुत ही अच्छा कैमरा है। जब मैंने उसको खरीदा था करीब करीब छः हज़ार पाँच सौ आया था। ये मेरी लाइफ की पहली एक्शन कैम था। इसमें बहुत सारे एडवांटेज था, जैसे गोप्रो हीरो फाइव आप देखते हो फ्रंट पे स्क्रीन है, इसमें भी वही रहता है। इसकी वीडियो क्वालिटी भी अच्छी है, वाइड एंगल भी बहुत अच्छी है। एंड इसमें जो है ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए इसके लेकिन एक अलग सा माइक आता है, मतलब ये जो माइक है थोड़ा सा शायद मिलने के लिए आपको डिफिकल्ट होगा। तो ये जो है टाइप सी पोर्ट पे ही एक माइक आता है, तो एस जे कैम के लिए ही एक्सक्लूसिव एक माइक आता है जो एस जे कैम से ही आता है, वही माइक ही काम करेगा। आप इसमें कोई और एडाप्टर एडाप्टर लगाओगे तो इसमें नहीं काम करेगा, लेकिन इसकी ऑडियो क्वालिटी भी अच्छा है। तो इस कैमरा को मैंने बहुत बार बहुत टाइम तक यूज़ किया, जब तक मेरे पास पैसा नहीं था to buy GoPro, I was using this camera only. ये भी एक अच्छी कैमरा है जो आप ले सकते हो। इसके अलावा मार्केट में और बहुत सारे कैमरास हैं, लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा not to go for that, because इसमें क्वालिटी खराब होगा वीडियो का, तो किसी में ऑडियो का क्वालिटी खराब होगा, किसी में वाइड एंगल अच्छा नहीं होगा, किसी में बैटरी बैकअप खराब होगा। तो इसलिए मैंने हैंड पिक किया ही कुछ मॉडल्स जो आप लोगों को बताया, बाकी सारे मॉडल्स उतना अच्छा नहीं है, तो आप इनमें से कोई एक कैमरा ले सकते हो। लेकिन अभी मैं आपको सजेस्ट करूंगा, अगर आपके पास अपॉर्चुनिटी है to buy a second hand GoPro, you always prefer to go for that, क्योंकि गोप्रो जो भी हो यार आज तक जो टेस्टेड हो चुका है, एंड इसमें जो इतने सारे मॉडल्स आ चुका है, तो इन लोगों को बहुत सारे प्रॉब्लम्स इनको पता है। जैसे देखो हैंगिंग इश्यूज एक है, मुझे समझ में नहीं आता है क्यों वो लोग कर नहीं पाते हैं, हो सकता है कि कुछ चैलेंजिंग कुछ चैलेंज होगा, लेकिन अदरवाइज देखने से डे बाय डे जो है GoPros बेहतर होता जा रहा है। सो GoPro एक तरह से जो है आपके सेफ एंड सिक्योर रहेगा। जी हाँ दोस्तों, जितने सारे प्रोडक्ट्स मैंने आप लोगों को दिखाया इस वीडियो पे, सारे के सारे प्रोडक्ट्स की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन पे है, आप आराम से जाके चेक कर सकते हो, जब भी आपकी मर्जी है आप खरीद सकते हो। आज मैं ये वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ, आज शायद मेरे ख्याल से प्राइम डे की लास्ट डे है, अगर आप आज खरीदते हो तो आपको जो है डिस्काउंट भी मिल जाएगा। So thank you so much guys for watching this video. अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो एक थम्स अप दे दीजिए। अगर आप लोगों को अभी भी कोई क्वेश्चन है do let me know in the comment section of the video, I will try to answer them. So that's all about it. अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ऐसे ही बहुत सारे इंटरेस्टिंग videos मैं लाता ही रहता हूँ अपने चैनल पे। So bye bye, take care guys.